नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी गाचीर परिचित दोस्तों पस्थित हुआ आप सभी की सेवा में एक बेहधी महतोपून जानकारी को ले करके जिहां कच्ची हल्दी के आईए फायदों के बारे में आज हम सभी जानते हैं हल्दी के खास गुणों से अमुमन हर कोई परिचित होता है भारती खाने की हल्दी के बिना कलपना करना भी मुश्किल है हल्दी के उपियोग पाचन तंतर को सुधारने में सुजन को कम करने में और शरीर के शोधन में हजारों सालों से उपियोग किया जा रहा है इसमें पाय जाने वाला तत्व करक्यूमिनोइड और बोलाटाइल तेल कैंसर रोग से लड़ने के लिए भी जाना जाता है सर्धियों के मोसम में हल्दी के गांट का उपयोग सबसे अधिकलाफ दायक है और यह समय हल्दी से होने वाले फायदों को कई गुना बढ़ा देता है क्योंकि जानकर आश्चर्य होगा कि कच्ची हल्दी के इस्तेमाल के दोरान निकलने वाला रंग हल्दी पाउडर की तुलना में काफी जादा गाढ़ा और पक्का होता है कच्ची हल्दी अधरक की तरह दिखाई देती है इसे जूस में डाल कर दूध में उबाल कर चावल के होने वाले लाभों के बारे में कच्ची हल्दी में कैंसर से लड़ने के गुण होते हैं यह खास तोर पर पुरुशों में होने वाले प्रोस्टेट कैंसर के कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकने के साथ साथ उन्हें खत्म भी कर देती है यहानिकारक रेडियेशन के संपर्क में आने से होने वाले ट्यूमर से भी बचाओ करती है हल्दी में सूजन को रोकने का खास गुन होता है इसका उपयोग गठिया रोग्यों को अत्यधिक लाफ पहुंचाता है यह शरीर के प्राकृतिक सेल्स को खत्म करने वाले फ्री रेडिकल्स को खत्म करती है और गठिया रोग में होने वाले जोडों के दर्द में लाफ पहुंचाती है कच्छी हल्दी में इनसुलीन के अस्तर को संतुलित करने का गुन होता है इस प्रकार से यह मधुमिह रोग्यों के लिए बहुत लावदायक होती है इनसुलीन के अलावा यह ग्लूकोज को नियंतृत करती है जिससे मधुमे के दोरान दिये जाने वाले उपचार का असर बढ़ जाता है परन्तु अगर आप जो दवाईयां ले रहे हैं बहुत बढ़े हुए अस्तर यानि के हाई डोज की हैं तो हल्दी के उप्योग से पहले चिकित सकिये सलाह अत्यंत आवश्यक है शोद से सावित हो चुका है कि हल्दी में लिपो पाली से चराइड नाम का तत्व होता है इससे शरीर में इम्मून सिस्टम मजबूत होता है हल्दी इस तरह से शरीर में बैक्टिरिया की समस्या से बचाओ करती है यह बुखार होने से रुखती है इसमें शरीर को फंगल इंफेक्शन से बचाने वाले गुण पाये जाते हैं हल्दी के लगातार इस्तेमाल से कोलेस्ट्रोल सेरम का अस्तर शरीर में कम बना रहता है कोलेस्ट्रोल सेरम को नियंतरित रखकर हल्दी शरीर को और ख्रिदय रोगों से सुरक्षित रखती है कच्ची हल्दी में एंटी बैक्टिरियल और एंटी सेप्टिक गुण होते हैं इसमें इनफेक्शन से लड़ने के गुण भी पाये जाते हैं इसमें सुराइसिस जैसे त्वचा संबंधी रोगों से बचाओ के गुण होते हैं हल्दी का उपयोग त्वचा को चमकदार और स्वस्थ रखने में बहुत कारगर है इसके एंटी सेप्टिक गुण के कारण भारते संस्कृति में विवाह के पूरो पूरे शरीर पर हल्दी का उप्टन लगाया जाता है कच्ची हल्दी से बनी होई चाय अत्याधिक लावकारी पेय है इससे इम्मून सिस्टम मजबूत होता है हल्दी में वजन को कम करने वाले गुण पाये जाते हैं इसके नियमित उप्योग से वजन कम करने में सहायता मिलती है शोध से साबित होता है कि हल्दी लिवर को भी स्वस्थ रखती है हल्दी के उप्योग से लिवर सुचारू रूप से कारे करता है तो हमने आपको अपने चैनल पे बताया हुआ है कि हल्दी के और क्या क्या गुण होते हैं लेकिन ये जो आज हमने आप सभी को भताया ये कच्ची हल्दी के गुणों से पून आज का हमारा हुआई सोवर था ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धान्यवाद नमस्कार दोस्तों